फिर बिगड़ेगा मौसम, होगी भारी बारिश। आईएमडी ने अगले पाँच दिनों के लिए जारी किया अलर्ट। देश भर में जिस कदर बारिशों ने माहौल खराब किया हुआ है, उसे अभी कोई भूला नहीं है। अब एक बार फिर मौसम को लेकर अलर्ट जारी हुआ है। आने वाले दिनों में देश के कई हिस्सों में भारी से बहुत भारी बारिश होने वाली है। कई जगहों पर तो भारी बारिश की चेतावनी भी जारी की गई। आईएमडी ने मंगलवार को कहा कि निचले और मध्य क्षोभमंडल स्तर पर उत्तरी बांग्लादेश के ऊपर एक चक्रवाती परिसंचरण बना हुआ है। अगले चार से पाँच दिनों के दौरान मानसून ट्रफ अपनी सामान्य स्थिति से उत्तर में या हिमालय की तलहटी में होने की संभावना है। आईएमडी के अनुसार अगले सात दिनों के दौरान मध्य, पश्चिम और दक्षिण भारत में कम बारिश होने की संभावना है। हालाँकि बिहार, उत्तराखंड समेत कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई। मौसम का पूर्वानुमान और चेतावनी। 9 अगस्त से लेकर 12 अगस्त के दौरान उत्तराखंड में हल्की से मध्यम छिटपुट से लेकर काफी व्यापक वर्षा होने की संभावना है, तो वहीं कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने का अलर्ट जारी किया गया। 9 और 12 अगस्त के दौरान पूर्वी उत्तर प्रदेश और 9 अगस्त को पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भारी बारिश होने की संभावना है। 10, 11 और 12 अगस्त को उपहिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम में हल्की से मध्यम व्यापक वर्षा होने के साथ अलग अलग स्थानों पर भारी वर्षा होगी। अगले पाँच दिनों के दौरान अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में हल्की से मध्यम व्यापक वर्षा के साथ कुछ स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। 9 अगस्त को वेस्ट यूपी में कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। पूर्वी यूपी में भी कई स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश के आसार हैं। इस दौरान पूर्वी यूपी में एक दो स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश और बिजली गिरने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। वेस्ट यूपी में भी एक दो स्थानों पर तेज बारिश होने के साथ बिजली गिरने की आशंका है। श्रावस्ती, लखीमपुर खीरी, बहराइच, बलरामपुर और आसपास के इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। इसके अलावा गोरखपुर, बस्ती, संत कबीर नगर, कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोंडा में तेज बारिश हो सकती है। बाराबंकी, सीतापुर, शाहजहांपुर, अयोध्या, रामपुर, बरेली, पीलीभीत और इसके आसपास के इलाकों में भारी बारिश के आसार हैं। मऊ, आजमगढ़ और बलिया सहित तेज बारिश वाले इलाकों में बादल गरजने के साथ बिजली गिरने की आशंका जताई गई। इन जनपदों में बिजली गिरने का अलर्ट। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच, श्रावस्ती, बाराबंकी, अयोध्या, बस्ती, बलरामपुर, गोंडा, अम्बेडकर नगर, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, गोरखपुर, आजमगढ़, मऊ, बलिया, गाजीपुर, देवरिया और कुशीनगर में भारी बारिश का अलर्ट जारी हुआ। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य के अलग अलग हिस्सों में अड़तालीस घंटों के दौरान बारिश हो सकती है। इसको लेकर येलो और ऑरेंज अलर्ट भी जारी हुआ। सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, सहरसा, कटिहार और पूर्णिया जिलों में आज ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। इसी कड़ी में किशनगंज, पश्चिमी चंपारण, सारण, गोपालगंज, वैशाली जिलों में बारिश की संभावना है। गया, नालंदा, नवादा जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी जारी हुआ। आपको बता दें, जुलाई में राज्य में कम बारिश हुई है, लेकिन अगस्त की शुरुआत से ही राज्य में मौसम बदलने लगा है। एमपी मौसम विभाग की माने तो कोई सिस्टम एक्टिव न होने के चलते अगले 24 घंटों में कहीं भी तेज बारिश होने के आसार नहीं है। कुछ जिलों में बूंदाबांदी जरूर हो सकती है। भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, नर्मदापुरम संभाग में मौसम के साफ रहने का अनुमान है। आज भोपाल में बादल छाए रहेंगे। इंदौर, जबलपुर में बूंदाबांदी हो सकती है। ग्वालियर, उज्जैन में भी मौसम साफ रहेगा। झारखंड में लगभग हर जिले में झमाझम बारिश हो रही है। राजधानी रांची में भी पिछले 24 घंटे लगातार मूसलाधार बारिश होती रही। वहीं पिछले 24 घंटों में अधिक बारिश गढ़वा के भवनाथपुर में हुई है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में अभी ऐसा मौसम बना रहेगा और आने वाले तीन दिनों के बाद बारिश में थोड़ी कमी देखने को मिलेगी। मौसम की हर लेटेस्ट खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें UMB NEWS. अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।